नहीं हूँ, education के field से नहीं हूँ, मैं एक कलाकार हूँ, एक artist हूँ, एक creative इंसान हूँ और आप लोग बहतर जानते हैं education के बारे में, इतने साल से आप education चला रहे हैं पिछले कुछ साल से मेरा अनुभव हुआ है, चुके मैंने कुछ फिल्मे की हैं, एक फिल्म थी तारे जमी पर, और अभी हाली में मेरी जो फिल्म आई है, three idiots, ये दोनों फिल्म है education के topic पर हैं तो लहाजा मैं, इस वज़े से मैंने काफी research की education के उपर, और कुछ चीजे मेरे सामने आई हैं, और वो चीजे मैं आपके सामने रखना चाहरा हूँ, आज हैं parents हैं, educators हैं, teachers हैं, बच्चे भी हैं, हो सकता है, पता नहीं मैं कितना सही बोल रहा हूँ, गलत बोल रहा हूँ, लेकिन मेरे कुछ विचार हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, education से जो, जिनका संबंध है, और वो ये के सबसे पहले तो हर बच्चा खास होता है, ये मैंने discover किया अपने research में, हर बच्चा खास होता है, हर बच्चे में हमारी तरह, आपकी तरह और हमारी तरह, हर बच्चे में कुछ नकुछ काबलियत होती है, कुछ नकुछ कमजोरी होती है, मुझ में भी कमजोरी है, काबलियत है, आप में भी कुछ नकुछ काबलियत और कमजोरी है, और हर बच्चे में कुछ नकुछ कमजोरी और काबलियत होती है, और हमें as parents, as elders, as education system, हमें हर खासियत को पहचानना है, उसे मदद करनी है, उसकी क्या खासियत है, उसका क्या दिल चाहता है, उसे किस चीज में खुशी मिलती है, वो हमें उसको हेल्प करना है, कि हम उसको ढूंड सके, और उसमें हमें सपोर्ट करना है, और जो उसकी कमजोरी है, उसमें हमें उसको सपोर् आते हैं या हम जो बोर्ड एक्जाम में उसमें हमारे सारे बच्चे पास होते हैं मुझे एक सवाल पूछना है कि हमारे कितने बच्चे खुश हैं सबसे बड़ा सवाल मेरा यह हमनी अफ़ाच चलेना हैपी और वो जो happiness quotient है ना वो मेरे लिए सबसे एहम है क्योंकि देखी पढ़ाई लिखाई तो हम सीखी लेते हैं जब मुझे कोई चीज सीखी नहीं होती है तो मैं कुछ न कुछ करके सीखी लेता हूँ हमारी फिल्म थ्री इडिएट्स जब रिलीज होने वाली थी रिलीज से पहले हमने कई screenings रखे थे test screening जिसमें कि हम audience जैसे आप लोग है उनको बलाते हैं film दिखाते हैं उनसे पूछते हैं कि film कैसी लगी ऐसे एक test screening हमने किया था बंबई में एक factory में कारीगर लोग काम करते हैं तो करीब 25-30 कारीगर आये थे उस screening में screening के बाद उनका एक कारीगर था उसने मुझसे एक सवाल पूचा उसने मुझसे ये पूचा आप लोगने फिल्म देखी है Three Idiots उसमें उसने मुझे एक सवाल पूचा जो बहुत कमाल का सवाल था उसने मुझे ये सवाल पूचा कि सर पिच्चर के अंत में हमें पता लगता है कि आप तो रंचोड़दास थे ही नहीं रैंचो तो थे ही नहीं आप तो certificate तो आपको मिला नहीं वो तो जावेज जाफरी को मिल गया तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए इतने बड़े patents 400 patents जापानी लोग आपके पीछे पड़े हैं तो आपको certificate तो मिला नहीं तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए बहुत ही एहम सवाल है ये बहुत ही important सवाल है और ये जो मद्दा है उसके heart में जाता ही है कि जब मैं exam के लिए रट के जवाब देता हूँ और वो जवाब में मुझे number मिलते हैं और मैं pass हो जाता हूँ तो मेरे हाथ में एक परचा आता है जो मुझे कहता है कि मैं पड़ा लिखा हूँ या नहीं ये अभी तक मुझे को शौर मालूम नहीं है लेकिन जब आप knowledge चाहते हैं क मैंने बोला उसको के भाईया आपको क्या लगता है मैं अच्छा एक्टर हूँ उसने बोला हाँ देज भर में आप सब लोग मानते हैं आपको आप अच्छी एक्टर हैं मैंने उससे कहा के भाईया मेरे पास कोई certificate नहीं है जो कहता है कि मैं अच्छा एक्टर हूँ मेरे पास कोई कागज नहीं है जो मुझे बोलता है कि मैं अच्छी एक्टर हूँ मैंने फिर उससे एक सवाल पूचा कि आप मैंने सुना आप बहुत अच्छे कटर हैं आपके जो बॉस मुझे बताते हैं कि आप उनके में कटर हैं और आपकी बड़ी इज़त करते हैं वो आपके पास कोई परचा है सर्टिफिकेट है जो मुझे बताता है कि आप कटर हो उसने मुझे बहुत नहीं सर तो मैंने मुझे बहुत आपका जवाब आपको इधर ही मिल गया एजुकेशन इस बियॉंड मार्क्स एजुकेशन इस बियॉंड ग्रेड्स एजुकेशन इस वाट यू लर्न और मेरी इच्छा है कि हिंदुस्तान में हम एजुकेशन को इस नजरिय से देखें कि हम अपने बच्चों को वाकई शिक्षा दें और शिक्षा हम खुशी से दें क्योंके शिक्षा में सिर्फ ग्यान नहीं होता शिक्षा में एक और चीज मिली दी होती है वो यह है कि हम अपने बच्चों को डेवलप करते हैं as human beings आगे चलके वो जिंदगी में अच्छे इंसान बने आगे चलके वो अपने पैरों पे खड़े रह सकें आगे चलके वो इज़त की जिंदगी जी सकें आगे चलके वो दूसरों के बारे में ध्यान रखें आगे चलके वो किसी के चहरे पे मुस्कराहाट ला सकें आगे चलके वो किसी की मदद कर सकें यह मेरी फीलिंग है मैं जहां भी देखता हूँ, यह मेरे साथ भी हुआ है, जब मैं छोटा था, जब से हमारे बच्चे छोटे होते हैं, जब से बच्चे पैदा होते हैं, बच्चा घर आता है, हम बच्चे को पूछते हैं, भाई, मार्क्स कितने मिले हैं, फर्स आए के सेकंड आए, वो बलता ह यह दान पड़ती उसको जो बुलता है मैं 10 ताय तो उसकी तो हालत ही बुरी हो जाती है बच्चे को लगता है यार यह फॉर्स आना पड़ा ज़रूरी है उसको रेस में पूछते हैं तो हम रेस में फॉर्स आय के एक सेकंड आय है में हम उसको बच्पन से जबसे वो केजी लोवर केजी में होता है जब लोवर केजी में रेस होती है चमचा मूँ में लगा के उसमें नीबू डलके भागते हैं उसमें भी हम बच्चे को बुछता है, रहे मेरा बेटा फ़र्स राय के लागो, मतलब नीबू लेके भागो, तो उसमें होता क्या है, कि बच्चे को लगता है, यह बड़ा ज़रूरी है, मेरे पेरिंट्स को, हमेशा मेरे पेरिंट्स मुझे एक ही सवाल पुछते हैं, मैं फ पर मेरे साथ हुआ है। होता क्या है कि जब वह बच्चा 21 साल का होता है, तो वह बड़ा selfish हो जाता है। और उसको selfish हमने बनाया है, हमारे system ने बनाया है। वह अपनी बारे में सोचता है, और किसे के बारे में नहीं सोचता है। क्योंकि यह हमने उसको train किया है, बचपन से, बचपन से हमने उसको यही train किया है, कि बेटा तुम पहले आना बाकी सब लोग को भूल जाओ। तो जब वह नौजवान बनता है, तो उसका नजरियां society की तरफ यही हो जाता है, कि भाईया मुझे आगे बढ़ना है, by hook or by crook, I must succeed, I don't care about anybody else. मेरा ये दिल कहता है, मेरा ये दिल चाहता है, कि अगर हम, जितने यहाँ parents हैं, adults हैं, youngsters हैं, जो कल जाके parents बनेंगे, अगर हम अपने बच्चों को ये सीख दें, जब वो चोटे हैं, जब वो घर आए, हम उसको ये सवाल पूछें, ये नहीं पूछें कि मार्क्स कितने मिले उसको ये पूछें, कि बिटा आज तुमने किसकी मदद की, आज तुमने किसके चेहरे पे मुसकराहट लाई, अगर हम उसको ये पूछें, तो उसको ये लगेगा, कि यार ज़रूरी ये है, मेरे parents मुझे हमेशा ये पूछते हैं, मार्क्स का तो अभी पूछते नहीं, वो मुझे ये पूछते हैं, कि भाईया, तुमने किसको help किया आज, तो help करना लोगों को, लोगों के बारे में सोचना, लोगों के चेहरे पे मुसकराहट लाना, ये मेरे parents के लिए बड़ा important है, psychologically वो इस चीज़ के साथ बड़ा होगा, school वो ही जाएगा, पढ़ाई लिखाई वो ही करेगा हो, उसका नजरिया थोड़ा बदल जाएगा, जब वो नौजवान, जब वो बच्चा नौजवान बनेगा, 21 साल का होगा, और सारे बच्चे उस उमर के जब 21 साल के होंगे, हमारी society चेंज हो जाएगी, क्योंकि तब हमारी society में ऐसे नौजवान होंगे, जो खुद के बारे में नहीं सोच रहे हैं, दूसरों के बारे में सोच रहे हैं, तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी चीज जो हमारे education system में मैं देखना चाहूंगा, जो मैंने अपने school life में नहीं देखी, कि हमको ये एहमियत इस पर दी जा रही है, कि हम अपने आसपास के बच्चों को कितना help कर रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी तब्दिली अगर आ जाए, तो मुझे लगता है कि हमारा देश बहुत सुदर सकता है, बहुत बदल सकता है, हम बहुत आ जाए हैं।